कि असलाम अलीकुम स्टुटेंट्स मेरा नाम अमेर शाहिद है और मैं आप लोगों को टीज करूबा फिनेंशल कांपे कि वीकम को आपको पता है कि हम लोग अनिसी भी होते हैं इसे असूसीयेट डीरी इन कॉंपर्स तो सबसे पहले है आज आप लोगों के साथ स्लिबर्स भें है कि आम लोगों नहीं कितने चđटर्स करने हैं थीक है तो सबसे बहुए आप लुब डेखिनե्जर्ट अनिन लुग करेंगे इंचे इंडनर टाक्षिंश्य। इक है यह तोटल सकत देजाएडिकिल अ छर्ट इक उसके बार चेप्टर नमबर 2 है आपनों का ट्रांजेक्शन एंड अकांटिं इक्विशन है इसमें आप लोग फ्योरी भी स्टुडी करेंगी और साथ साथ आप नुमेरिकल भी दरेंगी ठीक है प्रैक्टिकल भी आप करेंगी इसमें काम है उसके पाद है जी चेप्टर नम ला आपा ह मारा लाखर दा मिल्लिष अमार चाप्टन दिठक्बर पर 10 है मारा अकांटिं पर जाप्टन आपीजाड थैंट निबादेंगंग। रीप्रा प्रैक्शन देख निगेवनदेंड देखट्ट्व एंच्शन एंजनेंग्टेंट। पृट्ट्टन एंवर 20 ने चाप्टर नम्बर नाइन जर्नल्स में मिस्प्रेंटी है यह आप लोग लिख लें वैसे आपकी बुक की फॉस्स पेज पर यह होगा तो आप लोग को में जाएगा इसमें मिस है आप लोग नोट करें उसके मतलचे चाप्र ट्वेल में मारा वरक्षीत है चाप्र थाटीन है हमारा फिनेंशल स्टेटमेंट्स चाप्र फूटीन कैपिटल एंट डविनिग चाप्ट्र फिटीन हमारा रेक्टिवाइं आप यह हम इसको रेक्टिविकेशन ऑफ एर्रस भी गोड़ते हैं ठीक है च चप्टर 80 ने हमारा Partnership Accounts और चप्टर 90 ने हमारा Depreciation, Provisions and Reserves अच्छा सबसे पहले आज हमारा पहला लेक्चर है ठीक है तो मैं आप लोगों के साथ भी बिस्किस कर लिए हूँ कि हम लोगोंने Accounting को Study कैसे लाता है ठीक है लेकिन अभी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं वीकम पार्वन की चाहिए यह अच्छा हम लोगोंने इसको Study कैसे कर लाता है बहुत इंपोर्ट है सबसे पहले तो वो जिन लोगोंने आइकन किया हुआ है ठीक है उन लोगों के लिए यह बहुत असान है पूंकि उन लोगोंने यह पहले से ही अकाउंटिंग पढ़े हुए ठीक है अकाउंटिंग के टोटल मैंने 19 चाप्टर्स वे हैं वो भी डिसकुस किया हुआ ठीक है यह जो 19 चाप्टर्स ऐ है यह आइकोंई फिर्स रेफ और सैंडीश वे पढ़ता है ठीक है जो पद्रह चैप्टर है रक्ट करिंग रैंटिंग만 उसके भाद 16 तो 19 चाप्टर्स ऐह यह आइकल्यु सेजिद ही व Tä्यक है तो आप लोगोंने क्या करना है पहली बात यह है कि आप लोगोंने रटा की जल्वन है जिसे चाहिए पहले पांथ चाहिए चप्टर बन जो है अगत अगर आप लोगों दिंग को समझा चाहते हैं तो आप पहले पांथ चेटर्स आप स्टडी अच्छे तरिकी से तो फिर आप लोगों प्रस्ट अगर आप आही तरीए तरीकर के स्वंज़ में नहीं है based practice video दूसरे बात यह है कि आप निसी च्टर गों जनप नहीं करना है ठीक है आप ने चैसे को चुह्ट dy कर दोंगे है एक तो लाइने को आपने वे वाक्राइब है यार करने को आप लोगो ने यार एक निया और दूसरी बात आपने रिटा निया और पहले पांच चेप्टर आपने कॉंसेक्ट के साथ आप भोने स्टेडी करने है डिक है चैप्टर नम्टर बंदर जी कमारों, ठीक है, इंटर्टिक्शन, स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक बार पिर डिस्कस कर लेता हूं अगे, मैंने आप लोगों को बचाया था कि पहले 5 चैप्टर जो हैं वो अकाउंटिंग के बेसिक्स हैं, अगर आप लोग पहले 5 चैप्टर अच्छे तरीके से स्टडी करेंगे तो आप लोगों को अकाउंटिंग समझ में आए, ठीक है, अगर आप लोग पहले 5 चैप्टर अच्छे तरीके से स्टडी नहीं करेंगे तो आप लोगों को अकाउंटिंग समझ में नहीं आए, ठीक है, फिर यह पहले 5 चैप्टर जो हैं, यह अकाउंटिंग के बेसिक्स हैं, सब के लिए हैं, आप को इनके डिवरी करेंग यह अकांटिंग की बिसिक्स उन सब लोगों के एगी तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं चाप्टर नंबर बन पहली आड़ी है हमारी थी नीड एक इंपोर्टक्स ओप्टेंग अगांटिंग की जरूरत की पड़ती है और इसकी एहिए क्या है और आप में अकांटि बिसनस क्यों किया दाता है कोई भी बिसनस क्यों स्टार्ट किया दाता है तो बिसनस करने के लिए आप क्या करते हैं आप प्रोड़क्ट की सेल परचेस करते हैं ठीक है है हुमन एक्टिविटी है ठीक है बिसनस करने का मोटिफ क्या होता है हमारा प्रोफिट अन्पर बिसन हम ब्सक्रस करते हैं कि उंचार बिजनस की बुग सारे टारी हैं तो आपको थी को थाले है Ils बिजनस की कें टाइब से फेलहें ऑ जिसमें आप लोग बनाते हैं ठीक है और फिर आप उसको क्या करते हैं कि मार्جटभी में सेаль疫ải परपस की आपका Pitt तो आपका क्या बिजनर्स है मैनिफेक्चिरिंग इंटरप्राइज निकूंग एक टाइटरी है। दूसरा है ट्रेडिंग इंटरप्राइज यह क्या होता है। कि इसमें आप खुछ शेक्षर नहीं बनाते हैं। तो आपके बनीमना इन प्रोड़क्त मार्केट से लेती हो और आगे जा करते हो उसको सेल करते हो ठीक है परपस के आपका प्रॉफिट अरगा ठीक होगे यह होगे ट्रेडिंग बिसनस इसकी इग्जैपल क्या है कि आप मार्कर बनाते हैं लेकिन आपकी शुपिशनली ही शौक है तो आप जो मार्कर बनाता है उस कंप्पने से मार्कर बाय करते हैं और आगे उसको मार्कर में सेल करते हैं ठीक है और उसके बदले आप क्या लेते हो अर्न करते हो पैसा, money, cash, profit ठीक है यह हो गया services business जैसे teaching जो आप एक services business ठीक हो गया product नहीं बनाते है आप ना ही कोई product sale करते हो जो नहीं, services देते हो और पैसा जो हो अर्न करते हो यह हो गया services business अब transaction क्या है, any dealing between two persons is called transaction transaction, ठीक है, कोई भी dealing two persons के जर्मयान जो होगी, क्या क्या लएगी, transaction अब transaction में क्या होगा, यहां तो आप एक product sale करेंगे, यहां कोई product आप और chase करेंगे ठीक है, यह होगा हमारे transaction, ठीक हो गया, आप आप आज हमने accounting करने की सिंपल से example लेते हैं, accounting का मतलब है आप इसाफ किताब रखाएं, ठीक है, अब हिसाफ किताब रखने से क्या मुझा है, सिंपल से example लेते हैं, आप एक individual person है, ठीक है, आप जॉब करते हैं, ठीक है, आप हर मत कुछ spend करते हैं, आप उपर कुछ आपके expenses हो रहे हैं, ठीक है, तो आप उन सब का हिसाफ किताब रखते हैं, ठीक है, इसको आप accounting ही करते हैं, अगर आप हिसाफ किताब नहीं रखेंगे, आप कि आपकी income कि दिए हैं, आप अपनी income के मताबिक ही expense करते हैं, खर्चा करते हैं, ठीक आपने हमको क्या करना होता है , record करना होता है ? बुक्स और पकांट्स को आप क्या करते हैं ? इसको हम भूलते हैं accounting आपके बिजनस की जितनी की ट्राजिक्षिन होती है आप जब कुछ बिजनस करेंगे और रच बनाएगे उसके कुछ खरचे भी आएंगे हैं इसको हुदो आपा सोगें फिर-फिर कि क्यों शॉक्न करेंगे क्या घ्रून करेंगे तो करेंगे आपको यह कि बिजनस में कितने expensive हो रहे हैं, कितनी sale हो रही है, ठीक है, आप पर chase कितनी का रहे है, material, product नाने के लिए, ठीक है, तो आप इन समका लिया करते हो और record रहते हो, ताकि आपको पता चल सके कि आपके business की position क्या है, आपको कितना profit हो रहा है, या कितना loss हो रहा है, ठीक है, तो य accounting नहीं करते हैं, आपको यह पता नहीं चली हो, कि आपका business जो है, प्रॉफित में जा रहा है या लोस में जा रहा है, ठीक है, तो आप अपने business को properly run नहीं कर सकते हैं, अगर आप इस अपको प्रॉपर्ली रहे हो इस लिए जरूदी है, ताकि आप अपने business को properly run कर सके हो बि कर देखागा का संक्रिडी जुरूए उसके बाद सेकेंड वान है अकाउंटिंग का बिजनस की लैगविज में बोलते हैं क्या कि जब आप अकाउंटिंग करते हैं तो आप बिजनस की जो इन्फर्मेशन होती है वह एक सिस्टमेटिकली तरीके से रिकोर्ड कर रहे हैं अगर आप अकाउंटिंग नहीं करते हैं जब आप अकाउंटिंग का मतलब यह कुछ रूज और प्रिंसिपन्स होते हैं आप उनको देखते होए बिजनस की ट्राजक्शन को करते हो वह सब अकाउंट्स में रिकूर्ड करते हैं तो उसके बाद इन्फर्मेशन जो होती है ब घर कुछ चाहिए होती है जो आपके कस्टमर्स होते हैं उनको भी बिजनस की इफर्मेशन चाहिए होती है बैक्स को चाहिए होती है कि आप सेख्यों को उनक्राजवें पर लिए कि लिए से बुक्स अवकांट्स में रिकाउड गर रहे होते हैं और फिर प्र्जेंट करते हैं लोगों सामें ठीक होगे उसके बाद पॉनेक्टेट विद्वा मॉनेटरी विए और ट्राजेक्शन इसका क्या मतलब है सबसे पहले आप लोगों के साथ डिसक्स करता हूँ definition कि accounting की definition क्या है एक definition आप लोगों ने सिर्फ याँ कर देंगे accounting is an art of recording, classifying, summarizing and interpreting the results into the financial statements इसका यह मतलब है यह अभी हम डिसक्स करते हैं सबसे पहले हम डिसक्स करते हैं कि collected with a monetary event or projection accounting कि इसकी possible है उस transaction की possible है कि जिस transaction में cash पैसा involved होगा ठीक है अगर आप goods की sale purchase करेंगे, cash pay करेंगे या cash receive करेंगे तो फिर ही आप accounting कर सकेगे ठीक है वो transaction जिसमें के cash पैसा involved नहीं है उसकी accounting possible नहीं है ठीक है, तो accounting करने के लिए जलूरी है कि transaction जो है उसमें cash पैसा involved होगा ठीक है अच्छा सबसे important बाद मैंने आप लोगों के साथ अभी तक discuss नहीं की accounting करते होगे तो आप लोगों यह फ्यार रखता है कि आप business के क्या हो, ठीक है आप ने अपने business point of view से हाट transaction को सोच रहा है accounting करते होगा ठीक है तो फिर आप लोगों के लिए काम जाओ काफी असान होगा ठीक है, अगें मैं repeat कर रहा हूँ कि accounting करते होगे आप लोगों यह रिस्यूम करता है कि आप business के क्या हो accounting आपने हर ट्राजेक्शन को अपने point of view से देखना है record लागा है ठीक होगे, sale अगर की है तो आपने सोच रहा है कि यह sale आपने की है purchase की है तो यह purchase आपने की है आपने point of view से देखना है ठीक है, आप business के क्या हो, accounting हो या आप business ठीक होगे, उसके बाद transactions are processed into four different stages ठीक है, मैंने भी आप लों के साथ definition discuss की है अब मैं आपके साथ भी discuss करता हूँ transaction को चार different stages में process किया रहता है सबसे पहले मैंने बोला, accounting is an art of recording जब भी क्यों transaction होती है, आपने उसको क्या करना होता सबसे पहले record करना हो first stage time recording जैसे transaction होई, आप उसको account की book में क्या कर रहूँ है रिकोर्ड दा, उसके बाद मैंने बोला accounting is an art of recording classifying अब इसके बाद second stage ही आदी है कि वो transaction जो nature में same होती है similar picture ही होती है आप उनको separate कर लोगे उसको हम बोत है classification या classified उसके बाद classification की base पे आख करते हो record को इकटा करते हो जिसको हम बोलते है इसके बाद इसके बाद कि फाइनली आपके ठतिवो financial statements पर वेट करते है आप अगी सुने financial statements क्या आप financial statements जो होती है दो तरह दो होती है एक है profit and loss account और दूसरी है income statement या profit and loss account बोलने या income statement बोलने यह आप बनते हैं इसलिए ताकि आपको पता चल सके कि आपके business को कितना profit हो रहा है या कितना loss हो रहा है दूसरी financial statement है हमारी balance sheet यह मैंने आपको डॉनस भी बता रही है यह funder आगे आगे हम डिटेल में discuss करेंगे ठीक है दूसरी आपकी financial statement है balance sheet balance sheet से आपको यह पता जलबाता है कि आपके business की position है कि आपके पास assets कितने हैं आपने लोगों से कितने पैसे लेने हैं और कितने पैसे आपने लोगों के देने हैं आपके business की position क्या है तो आपको clear हो गया financial statements दो दरब profit and loss account या income statement इससे हमें बतल चलता है कि हमारे business को कितना profit हो है या कितना loss हो और balance sheet से में पता चलता है हमारे business की financial position क्या है तो profit and loss account या income statement आपके business की financial performance को show करता है और balance sheet आपके business की financial position को show करते हैं यह आगे हम detail में discuss करेंगे आपने tension ही नहीं कोई चीज अगर समझमें नहीं भी आती तो फर्दर आगे जाके हम इसको detail में discuss करेंगे यह